Hey guys, this is Deeksha sharma and welcome back in my YouTube channel. So आज हम बात कर रहे होंगे Protostomes एंड Deuterostomes की। इसका ज़्यादा कुछ है नहीं, जो है वो मैं बता दूंगी और इसके examples भी आपको याद करवा दूंगी। बट इसको समझने के लिए हमें कुछ पहले एक पॉइंट है वो समझना पड़ेगा, तो पहले हम वो समझते हैं, then, अ, इस पे आते हैं हम, ठीक है। तो देखो यार, मैंने ये ड्रॉ कर दिया है ताकि हमारा ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। तो अब जल्दी जल्दी स्टार्ट करते हैं। जो हमें मतलब जो हमें मेन प्रोडक्ट चाहिए उस तक पहुंचने के लिए हमें स्टेप बाय स्टेप देखना पड़ेगा। सो, ये देखो मैंने फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस दिखाया है। ये ओवम है, ये है हमारा स्पर्म, ये दोनों मिले, फर्टिलाइजेशन हुई, क्या बना? जाइगोट। जाइगोट बना। जाइगोट में क्या होगा? क्लीवेज होगी, क्लीवेज होगी। तो ये फर्स्टली टू सेल स्टेज बनाता है, फिर ये बनाता है फोर सेल, फिर ये बनाता है एट सेल, फिर then बनाता है सिक्सटीन सेल। तो जो सिक्सटीन सेल स्टेज है उसको हम बोलते हैं मोरुला। फिर मोरुला फिर से डिवाइड करेगा, then बनाएगा blastocyst, that is thirty two cell stage. And then क्या होगा? Then होगा गैस्ट्रुलेशन। गैस्ट्रुलेशन होगा तो क्या बनेगा? गैस्ट्रुला। ये क्या है हमारा? गैस्ट्रुला। सो यार ढंग से लिखा नहीं जा रहा अभी, पर यह है गैस्ट्रुला। गैस्ट्रुला में क्या है? एक्टोडर्मिस, मेसोडर्मिस, एंडोडर्मिस। एंड ये जो स्ट्रक्चर है ये है ब्लास्टोफोर एंड ये आर्किंट्रॉन, ठीक है। तो जो हमारा मेन जो हमें चाहिए वो ब्लास्टोफोर है, जिससे हमें ये आगे का समझ आएगा। बट थोड़ा सा इसको भी देख लेते हैं। जो हमारा एक्टोडर्मिस है वो क्या बनाता है? एक्टोडर्मिस हमारा बनाता है नर्वस सिस्टम एंड जो हमारा एक्सटर्नल बॉडी सरफेस है वो बनाता है, ठीक है। एंड मेसोडर्मिस, मेसोडर्मिस फिर देखते हैं, पहले एंडोडर्मिस देखते हैं। एंडोडर्मिस हमारा क्या बनाता है? एंडोडर्मिस हमारा बनाता है डाइजेस्टिव सिस्टम। क्या बनाता है? Digestive system. और जो रेस्ट जो भी पार्ट्स हैं बॉडी के वो सारे मेसोडर्मिस बनाता है। और जो हमारा आर्किंट्रॉन है ये एलिमेंट्री कनाल बनाता है, जिससे जैसे ये एंडोडर्मिस है ना डाइजेस्टिव, तो ये एलिमेंट्री कनाल बना, बना देता है। फिर हमारा आता है मेन जो ब्लास्टोफोर अभी हम जिसके बारे में पढ़ने वाले हैं, जिसके जिससे हमें समझ आएगा। तो ब्लास्टोफोर माउथ और एनस बनाने में हेल्प करता है, ठीक है। तो उसी से हम आगे समझ देंगे अब। तो हमारा Protostomes क्या होता है, Deuterostomes क्या होता है। अगर ब्लास्टोफोर पहले माउथ में कन्वर्ट हो जाए या ब्लास्टोफोर पहले माउथ बना दे, then it is called protostomous. मतलब क्या है, अगर ब्लास्टोफोर माउथ पहले बनाता है एंड एनस लेटर ऑन बनता है, then it is called protostomous. और अगर जो ये ब्लास्टोफोर है पहले एनस बनता है एंड then ये माउथ बनाता है, then it is called Deuterostomes. तो आ गया समझ क्या बोला मैंने। आ, तो हम अभी क्लोज ले जाते हैं और वैसे समझते हैं। तो Protostomes में क्या होगा, अगर ब्लास्टोफोर पहले माउथ बनाएगा तो बोलेंगे Protostomes और एनस बाद में बनाएगा। और Deuterostomes में क्या है, अगर पहले एनस बनेगा और माउथ बाद में बनेगा, ठीक है। तो अब इसके examples देखते हैं। Protostomes जो है मेनली लोअर एनिमल्स में होता है, लाइक ये जो है वो प्लेटी हेलमिथस टू मोलस्क में आता है, ठीक है। मोलस्क तक जो, मोलस्का तक जो भी हैं, प्लेटी हेलमिथ, एस्केलमिथ, अर्थ्रोपोडा, एनालिडा, मोलस्का, ये सारे जो हैं वो प्रोटोस्टोमस में आते हैं। मतलब इन सब में क्या होता है, माउथ पहले बनता है और एनस बाद में बनता है। एंड then Deuterostomes के examples क्या हैं, इकाइनोडर्मेट, इकाइनोडर्मेटा एंड कॉर्डेटाज। एंड जो कॉर्डेटाज होते हैं वो उन सब में Deuterostomes होता है, मतलब पहले एनस बनेगा फिर माउथ बनेगा, ठीक है। तो यही है हमारा Protostomes एंड Deuterostomes. तो इसको याद कर लो, examples को, ये पूछे जाते हैं मेनली। एंड अगर आप लोग अगर आप लोगों को इसकी पिक चाहिए या और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। अभी उस पर ज़्यादा लोग हैं नहीं, बट हाँ धीरे धीरे हो जाएंगे, because धीरे धीरे ही सब कुछ होता है। सो आप फॉलो कर लें, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी उसका लिंक, तो आप वहाँ से मेरे को फॉलो वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं मेरा टेलीग्राम चैनल। एंड बस यही है आज का। तो आपको अगर समझ आया हो तो आप लाइक कर दो ताकि मुझे पता लग जाए कि हाँ आपको समझ आ गया। So thank you guys.
और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप डाउटनट ऐप यूज़ कर सकते हैं। सिंपली आपको क्या करना है, फ़ोटो क्लिक करनी है क्वेश्चन की जो आपको नहीं आ रहा है। लाइक मैंने ये फ़ोटो क्लिक की, अब उस क्वेश्चन को क्रॉप करो जो आपको क्वेश्चन नहीं आ रहा है, then find solution, you will get the answer within one minute और थर्टी सेकेंड्स। देखो लाइक आंसर्स आ गए, आप यहाँ किसी पे भी क्लिक करके आंसर्स देख सकते हैं। सो डाउनलोड डाउटनट ऐप।